Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। आप लोगों के लिए मैं फिर से स्टॉक लेके आ गया हूं दोस्तों, SBI Bank। अब देखिए SBI Bank के अंदर जो भी रिवर्सल हो रही थी सभी को मैंने स्ट्रैटेजी बता दिया था कि किधर भी हम लोग एंट्री लें हमें बैकअप कैपिटल और स्ट्रैटेजी पक्की होनी चाहिए। और रिवर्सल होता हुआ दिखा, स्टॉक 190 लेवल को गया है, इधर हमारा सपोर्ट है 170 लेवल। अगर ये 170 लेवल का सपोर्ट ब्रेक कर रहा है तो ही स्टॉक नीचे जाएगा, वरना दोस्तों आप लोगों को ये 202, 210, 206 लेवल आपको देके ही छोड़ेगा। 210 तक पूरे के पूरे लेवल देके ही छोड़ेगा दोस्तों, क्योंकि ये हमारा मिड रेंज लेवल में चल रहा है 210 से लेके 170, यानी इधर पूरा आप देख सकते हैं 40 रुपीज का प्राइस मूवमेंट है। स्टॉक इसमें ही स्लो मूवमेंट लेते हुए रिवर्स आ रहा है। जो भी इसके अंदर हमें अप मूव देखने को मिली 210, 220, 230 के लेवल तक हमें अप मूव देखने को मिली, बस वो रिकवर कर रहा है दोस्तों। ऑलरेडी 40 रुपीज रिकवर कर चुका है। इसीलिए पिछली बार भी मैंने फ्रेश एंट्री करा दी, उससे पहले भी जब वीडियो अपलोड करा जब भी आप सभी से मैंने फ्रेश एंट्री करा दी। और एक बात बताता हूँ, स्टॉक रिवर्सल ले चुका है, इसके बारे में स्ट्रैटेजी भी बता दिया था दोस्तों। स्ट्रैटेजी कब काम करता है? जब स्टॉक रिवर्सल होता है, जब हम लोग उसके अंदर एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करते हैं तो जब ही स्ट्रैटेजी काम करता है। पर बिना रिवर्सल लिए स्टॉक ऊपर जाते हुए हमारे टारगेट्स अचीव कर दे रहा है तो देखिए इसके अंदर नॉर्मल प्रॉफिट ही हुआ। अगर स्टॉक रिवर्सल लेके हमारे स्ट्रैटेजी के हिसाब से स्टॉक कम काम कर रहा है, इसके अंदर हम लोग कैपिटल इन्वेस्ट कर रहे हैं, इसके अंदर हम लोग डबल एवरेज कर रहे हैं, तो देखिए 210 और 200 जिधर भी हम लोगों ने एंट्री लिया है वो एंट्री पे आप सभी को डबल प्रॉफिट ही होगा दोस्तों, अगर स्ट्रैटेजी काम कर रही है तो। अब देखिए स्ट्रैटेजी काम कर रही है और अब इसके अंदर डबल प्रॉफिट के साथ कब एग्जिट हो और स्टॉक को कब तक होल्ड करे, ये भी आज के वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। SBI Bank हमारा पेशेंस लेवल हद से ज़्यादा ही टेस्ट कर रहा है दोस्तों। अगर इधर हमारे 210 लेवल अचीव हो जाते, हम लोग इधर ही डबल प्रॉफिट के साथ एग्जिट हो जाते। पर देखिए स्टॉक वहां से भी रिवर्सल लिया है, 190 का लेवल फिर से ब्रेक कर रहा है। हम लोगों ने इसके अंदर फ्रेश एंट्री ले ली थी 200 के पास, 195 के पास भी फ्रेश एंट्री ली थी, 190 के पास भी हम लोगों ने इसके अंदर फ्रेश एंट्री ली थी दोस्तों पिछली बार तक। आप लोगों को एक ही कह रहा था कि अगर हम लोग 210 पे भी इसके अंदर एंट्री ले, 195 पे भी एंट्री ले, 200 पे भी एंट्री ले, स्टॉक जिधर भी रिवर्सल जा रहा है उसके हिसाब से स्ट्रैटेजी मेंटेन करिए। आप सभी को बता दिया था दोस्तों, अगर आप स्ट्रैटेजी मेंटेन कर रहे हैं तो शॉर्ट टर्म टारगेट्स हमारे जो 210।
है। अगर 190 के पास जो भी एंट्री लेके चल रहे हैं वो लोग दोस्तों 200 के पास एग्जिट हो जा सकते हैं। और जो भी 195 के पास एंट्री लेके मेरे कहने पे फाइव रुपीज़ के हिसाब से 190 पे एवरेज किया है तो 192.50 पैसा एवरेज बना होगा। देखिए इसका क्लोजिंग भी नज़दीक हमारे एवरेज की है, उसके हिसाब से हम लोग अभी भी थोड़ा बहुत प्रॉफिट में है दोस्तों। अगर हम लोग जो एंट्री 195 के पास ली, एवरेज करने के बाद दो बार एवरेज हुआ है, यानी 195 के पास ली और 190 के पास ली, यानी इसका मिड रेंज भी हुआ तो इधर 100 क्वांटिटी इधर 100 क्वांटिटी भी डाल लेंगे तो हमारा प्रॉफिट इधर 195 के पास भी डबल ही होगा दोस्तों, ज़्यादा नहीं होगा, डबल ही होगा। अगर ये हम लोग 200 के पास भी एग्जिट करें इसके अंदर डबल से ट्रिपल प्रॉफिट होगा। ये बात तो आप लोगों को मैं पहले से बताते आ रहा हूँ, आज भी बता रहा हूँ दोस्तों। देखिए 210 के पास जो लोग भी एंट्री लिया है, जिसने भी एंट्री लिया है दोस्तों 210 के पास, और जिधर भी एंट्री लिया है, चाहे वो 200 हो, 180 हो, 170 तक ही हम सभी एवरेज करेंगे। 170 के बाद हम लोग एवरेज नहीं करेंगे, यही हमारा एवरेज स्ट्रैटेजी रोक देंगे, क्योंकि इससे ज़्यादा भी पीछे जाने लगा हम लोग उतना कैपिटल इसमें इन्वेस्ट नहीं कर पाएंगे। और एक बात है दोस्तों, मेरे पास शॉर्ट टर्म टारगेट्स होते हैं, professional short term targets. Professional short term target की खासियत यही है कि उसके अंदर हम लोग एवरेज नहीं करते। अगर 210 पे लिए हैं तो 230 पे हम लोग एग्जिट कर देंगे, इसके अंदर नो लॉस स्ट्रैटेजी हम लोग इस्तेमाल करते ही नहीं। अब इसके अंदर हम लोग शॉर्ट टर्म में ही 210 में क्यों एग्जिट होते हैं, क्योंकि हमारा कैपिटल 170 लेवल तक जो भी हम लोगों ने एवरेज किया है वो ऑलरेडी अटका होगा, तो उसे रिलीज करना है तो 230 तक तो रुक नहीं सकते, इसीलिए हम लोग 210 में ही डबल से ट्रिपल प्रॉफिट में एग्जिट हो जाते हैं दोस्तों। बस यही फर्क होता है मेरे प्रोफेशनल शॉर्ट टर्म टारगेट्स में और शॉर्ट टर्म टारगेट्स में। और जो भी ये SBI Bank जो भी रिवर्सल ले रहा है दोस्तों, आप लोगों को मैं फिर से बता रहा हूँ, आप लोगों को एक ही बोलता हूँ कि थोड़ा पेशेंस रखिए दोस्तों, ये लेवल अचीव होने वाले हैं जो मैंने आपको 210 दिए, 230 दिए। पिछली बार भी स्टॉक रिवर्सल लिया था, 188 के लेवल के लिए लिया था, 196 के लेवल के लिए भी लिया था, जब भी एक ही बता रहा था दोस्तों, 210 230। आप देख सकते हैं ये महीने में SBI Bank 210 भी मारा है हाई और 230 भी जाके आया है। हमारा एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करने के बाद भी हमें डबल से ट्रिपल प्रॉफिट दिया है। अभी भी आप लोगों को एक ही बोल रहा हूँ, थोड़ा सब्र करिए, जो भी फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं तो फ्रेश एंट्री करके चलिए। 170 पे हमारा सपोर्ट लेवल है, 170 ब्रेक करेगा तो स्टॉक नीचे जाएगा, वरना स्टॉक नीचे नहीं जाएगा दोस्तों। इसके ऊपर किधर भी फ्रेश एंट्री करके आप 190 यानी नीचे लेवल पे एंट्री ले रहे हैं तो चाहे वो 180 हो 170 किधर भी एंट्री ले रहे हैं 190 पे एग्जिट करिए। और जो भी 210 200 लेवल के पास किधर भी लेके नीचे लेवल तक 190 तक भी एवरेज करे होंगे तो 200 ओवरऑल एवरेज बनाए दोस्तों। 200 के ऊपर जाने लगा, जिधर हम लोगों ने 210 पे एंट्री लिया है इधर ही हमारा डबल प्रॉफिट होगा। जिधर एंट्री लिया है उधर ही हमारा डबल प्रॉफिट होता है दोस्तों। अगर आप मेरा स्ट्रैटेजी इस्तेमाल करके चल रहे हैं तो, अगर आप नहीं चल रहे हैं तो दोस्तों इस्तेमाल करके देखिए, अभी आप बुक राइटिंग भी करके देख सकते हैं मेरे स्ट्रैटेजी कैसे काम करते हैं। और इसके अंदर जो भी रिवर्सल 230 से लेके दोस्तों जो भी रिवर्सल 190 तक हुआ है, आप देख सकते हैं पूरा 40 रुपीज़ का प्राइस मूवमेंट है। इसके मिड रेंज तक, इसका मिड रेंज बन रहा है 210, तो 210 के लेवल तक ये टच करके छोड़ेगा ही छोड़ेगा दोस्तों। आप लोगों को मैंने मंथली टारगेट्स नहीं बताए थे, यही मंथली टारगेट्स के अंदर लेके चलने के लिए कह रहा हूँ। और वीकली टारगेट्स बता रहा हूँ दोस्तों 198 आप लगा ले सकते हैं 21 सितंबर से लेके 25 सितंबर के बीच में 198 SBI के अंदर टारगेट्स लगा के आप चल सकते हैं। अब चलिए मैं आगे बढ़ जाता हूँ, आगे बढ़ के आप सभी को मंडे के लिए इंट्राडे टारगेट बताता हूँ। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, लिंक को हिट करिए और ज्वाइन करिए मेरा Telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए। और लाइव मार्केट में आप सभी के सवालों को जवाब देने के लिए मैं सोशल मीडिया का सपोर्ट लिया हूँ, यानी Instagram का सपोर्ट लिया हूं दोस्तों। लाइव मार्केट के अंदर आप कौन से भी स्टॉक में अटके हुए हैं, किधर से निकलना पता नहीं चल रहा है, स्ट्रैटेजी नहीं मालूम हो रही, तो देखिए आप मुझे Instagram पेज पे मैसेज कर सकते हैं। मैं जब मार्केट स्टार्ट होने से लेके बंद हुए तक मैं ऑनलाइन ही रहता हूँ। ज़्यादातर मेल में प्रॉब्लम हो रही थी, इसीलिए आप सभी का काम आसान करने के लिए मैंने लेके आ गया है Instagram का पेज। अब इसका लिंक भी आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं कैंडल चार्ट एनालिसिस के ऊपर। ये मैं लेवल्स, ये टारगेट्स और स्टॉप लॉस लिखा रहा हूँ मंडे मार्केट में ट्रेड करने के लिए 21 सितंबर 2020 के लिए। 18 सितंबर फ्राइडे के दिन SBI Bank का क्लोजिंग था 192.60 पैसा। देखिए जो 190 के पास भी मेरे कहने पे एंट्री लिए हैं और एवरेज करे हैं 195 के पास भी, 190 के पास जिधर भी लिए हैं 190 के पास लिए हैं, तो अभी टू रुपीज़ सिक्सटी पैसा में प्रॉफिट में ही है दोस्तों। जो भी 195 के लेके 195 रुपीज़ के हिसाब से मेरा एवरेज करे होंगे तो भी 10 पैसा प्रॉफिट में है, यानी थोड़ा बहुत प्रॉफिट में ही है। ये जिधर एंट्री कर रहे हैं उधर भी डबल प्रॉफिट के साथ एग्जिट हो सकते हैं दोस्तों। मंडे के दिन बाइंग का पोजीशन बना, सेलिंग का पोजीशन बना, आप मेरे टारगेट्स लेके चल सकते हैं। अगर आप मेरे टारगेट्स पे ट्रेड कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस टारगेट लगा के चलिए। स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो रहा है तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, आपको खुद समझ में आ जाएगा। ज़्यादातर मुझे एक क्वेश्चन करते हैं, मैं दो टारगेट्स क्यों बताता हूँ दोस्तों? मैं दो टारगेट इसीलिए बताता हूँ कि इसके अंदर आप 50-50 लगाकर ट्रेड कर सकते हैं, 75-25% के हिसाब से लगाकर ट्रेड कर सकते हैं, या पूरा 100% क्वांटिटी एक ही बार लगा के आप ट्रेड कर सकते हैं दोस्तों।